नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
निजी क्षेत्रों में स्थानीय युवाओं को नौकरी देने की नियमावली अक्टूबर से होगी लागू। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने एक महत्वपूर्ण फरमान जारी करते हुए कहा है कि निजी क्षेत्र में चालीस हजार रुपये मासिक वेतन तक की नौकरी स्थानीय युवाओं को देने के लिए बनाई गई नियमावली अक्टूबर 2022 से लागू कर दी जाएगी। यह आदेश उन्होंने श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग के अधिकारियों को दिया है। मुख्यमंत्री सोमवार को श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग की समीक्षा कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने Jharkhand के सभी उपायुक्तों को यह निर्देश दिया है। इसे अगले महीने से लागू करने को कहा है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि जिन आईटीआई भवनों का इस्तेमाल सीआरपीएफ अथवा आईआरबी द्वारा रहने के लिए किया जा रहा है, उन्हें अविलंब खाली करा दिया जाए। मुख्यमंत्री ने जिला स्तर पर प्रवासी मजदूरों के लिए 10 लाख रुपए तक का फंड बनाने की बात कही है। यदि किसी प्रवासी मजदूर की दुर्घटना में मौत हो जाती है तो उसके आश्रितों को तत्काल पचास हजार रुपये की सहायता राशि इस फंड से दी जाएगी। Jharkhand में 24 सितंबर तक बारिश। मौसम विभाग के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया है कि साइक्लोनिक सर्कुलेशन की वजह से बे ऑफ बंगाल में लो प्रेशर एरिया बन रहा है, जो उड़ीसा के तट से होकर गुजरेगा और छत्तीसगढ़ होते हुए 20 सितंबर को Jharkhand में प्रवेश करेगा, जिसके बाद राज्य के अलग अलग हिस्सों में भारी बारिश देखने को मिलेगी। वहीं Jharkhand में मानसून की बात करें तो इस बार राज्य में मानसून का आगमन थोड़ा लेट से हुआ है, लेकिन दो से तीन के गैप पर अच्छी बारिश राज्य में देखने को मिल रही है। मौसम विभाग ने राज्य के दक्षिण इलाकों के लिए 20 से 21 सितंबर तक येलो अलर्ट भी जारी कर दिया है। भारी बारिश होने की वजह से रांची और इसके आसपास के इलाकों के डैम वाटर लेवल भी बढ़ गया है। उन्नीस सौ बत्तीस खतियान लागू करने के लिए विधानसभा के विशेष सत्र की तैयारी। Jharkhand सरकार शीघ्र ही विधानसभा के विशेष सत्र का आयोजन करेगी। विशेष सत्र में उन्नीस सौ बत्तीस का सर्वे खतियान आधारित स्थानीय नीति और पिछड़ा वर्ग का आरक्षण चौदह प्रतिशत से बढ़ाकर सत्ताईस प्रतिशत करने संबंधी विधेयक पेश किया जाएगा। इन विधेयकों पर चर्चा के बाद इसे पारित कराने की औपचारिकता पूरी होगी। इसके बाद इसे मंजूरी के लिए राजभवन को प्रेषित किया जाएगा। उल्लेखनीय है कि 14 सितंबर को राज्य मंत्रिपरिषद की बैठक में दोनों मामलों को लेकर नीतिगत निर्णय पर मुहर लगी थी। फिलहाल विशेष सत्र की तिथि घोषित नहीं की गई है, लेकिन विधानसभा सचिवालय ने इसकी तैयारी आरंभ कर दी है। उल्लेखनीय है कि बीते पाँच सितंबर को आनन फानन में विधानसभा का सत्र आहूत किया गया था। इसे मानसून सत्र का ही विस्तार बताते हुए आहूत किया गया। सत्र आहूत करने की प्रक्रिया पर मुख्य विरोधी दल भाजपा ने सवाल उठाए थे। एक दिवसीय सत्र में राज्य सरकार ने विश्वास प्रस्ताव पेश किया था, जो सर्वसम्मति से पारित हुआ था।
Jharkhand में 2024 तक इकसठ लाख घरों में नल से पेयजल। सीएम हेमंत सोरेन ने कहा है कि Jharkhand में जल जीवन मिशन के तहत वर्ष 2024 तक इकसठ लाख घरों में नल के माध्यम से पेयजल आपूर्ति सुनिश्चित करना है। पेयजल एवं स्वच्छता विभाग की ओर से उन्हें बताया गया है कि अब तक 14 लाख घरों में नल के माध्यम से पेयजल आपूर्ति हो रही है। पेयजल एवं स्वच्छता विभाग की ओर से बताया गया है कि 9 लाख घरों में नल का कनेक्शन देने की योजना को स्वीकृति देने की प्रक्रिया अंतिम चरण में है। वहीं हर घर जल योजना को ग्राम सभा द्वारा 15 दिनों में सर्टिफिकेट प्रक्रिया पूरी कराने का भी निर्देश दिए गए हैं। जल सहिया को मानदेय देने के लिए जल जीवन मिशन और पंचायती राज व्यवस्था से राशि उपलब्ध कराने की प्रक्रिया लगभग पूरी हो चुकी है। जल सहिया को समय पर मानदेय मिले, इसके लिए सभी डीसी को आवश्यक निर्देश दिए गए हैं। बोकारो अस्पताल के डॉक्टर सर्पदंश के मरीज को मरने तक घुमाते रहे। बोकारो के सरकारी अस्पताल के चिकित्सकों पर एक बार फिर लापरवाही का आरोप लगा है। इस बार डॉक्टर की लापरवाही की कीमत मरीज को अपनी जान से चुकानी पड़ी है। परिजनों का आरोप है कि सर्पदंश के मरीज को अस्पताल लाने के बाद भी मरने तक डॉक्टर इलाज करने की जगह कभी बोकारो जनरल अस्पताल तो कभी सदर अस्पताल घुमाते रहे और फर्श पर इलाज की गुहार के बाद भी आखिरकार इनका इलाज न मिलने से सर्पदंश के मरीज की बोकारो जनरल अस्पताल में मौत हो गई। इस पर परिजनों ने हंगामा कर दिया है। Jharkhand में शिक्षक भर्ती 22 सितंबर तक आने की संभावना। Jharkhand में शिक्षकों की नियुक्ति को लेकर Jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने बड़ा बयान दिया है। जगरनाथ महतो ने कहा है कि एक से दो दिन के भीतर सरकार शिक्षकों की बहाली के लिए विज्ञापन निकालने जा रही है। शिक्षा मंत्री के बयान के आधार पर अगर काम हुआ तो 22 सितंबर तक Jharkhand में शिक्षकों की बम्पर बहाली आने वाली है। शिक्षा मंत्री के अनुसार पहले चरण में पच्चीस हज़ार नौ सौ छियानवे शिक्षकों की बहाली होगी। उसके बाद चौबीस हज़ार शिक्षकों की अलग से नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। बता दें, Jharkhand में पचास हज़ार शिक्षकों की नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया है। गढ़वा में उग्रवादियों ने मुंशी व मजदूरों को पीटा। उग्रवादी संगठन जेजेएमपी ने गढ़वा जिले के रमकंडा थाना क्षेत्र के चेट्टे गांव के हाठू नदी पर पुल निर्माण ठप करा दिया है। मुख्यमंत्री ग्राम सेतु योजना के तहत करीब पाँच करोड़ की लागत से इस पुल का निर्माण कार्य चल रहा था। निर्माण स्थल पर शनिवार की देर रात उग्रवादियों ने पहुंचकर मुंशी व मजदूरों की पिटाई कर दी। उग्रवादियों ने उनका मोबाइल छीन लिया। निर्माण कार्य में लगी जेसीबी मशीन और ट्रैक्टर को क्षतिग्रस्त कर दिया है। पीड़ितों के अनुसार उग्रवादियों ने मुंशी से लेवी की मांग की है। लेवी नहीं देने तक निर्माण कार्य को ठप रखने की चेतावनी दी। रविवार और सोमवार को डर के मारे पुल का निर्माण कार्य पूरी तरह से ठप रहा है।
Jharkhand में जमीन का सर्वे कराने का निर्देश। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सोमवार को एक साथ राज्य के सभी जिला के उपायुक्तों के साथ सरकार की योजनाओं की प्रगति समीक्षा कर रहे हैं। इस मौके पर मुख्य सचिव सुखदेव सिंह सहित सभी विभागीय प्रमुख भी उपस्थित हैं। इस समीक्षा बैठक में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राजस्व, भूमि सुधार एवं निबंधन विभाग की दाखिल खारिज, उत्तराधिकार नामांतरण, राजस्व संग्रह और राजस्व न्यायालयों में लंबित मामलों की समीक्षा कर अधिकारियों को कई निर्देश दिए। मुख्यमंत्री ने कहा है कि जमीन का सर्वे कराने की दिशा में विभाग ठोस कदम उठाए। इसके लिए अन्य राज्यों में जमीन के सर्वे के लिए अपनाई गई प्रक्रियाओं का अध्ययन का रिपोर्ट तैयार करे और उसके आधार पर राज्य में भी जमीन का सर्वे करने की दिशा में पहल करे। जमीन का सर्वे नहीं होने से आने वाले दिनों में कई विवादों के साथ लोगों की परेशानियां और बढ़ जाएगी। इसका समाधान बेहद जरूरी है। पाकुड़ में प्रधान शिक्षिका की लापरवाही से फेल हुए 108 बच्चे। पाकुड़ स्थित इंग्लिश पड़ा उत्क्रमिक मध्य विद्यालय की प्रधान शिक्षिका की लापरवाही के कारण आठवीं के 108 छात्रों के फेल होने के मामले में बीईओ तरुण कुमार घाटी ने प्रधान शिक्षिका अमृता सिंह के खिलाफ कार्रवाई की अनुशंसा के साथ अपनी जांच रिपोर्ट जिला शिक्षा अधीक्षक को सौंप दी है। प्रधान शिक्षिका पर आरोप है कि उन्होंने आंतरिक मूल्यांकन का अंक दिए बिना ही जैक को बच्चों की रिपोर्ट भेज दी थी, जिससे वे अनुत्तीर्ण हो गए। बीईओ के अनुसार मामले की जांच गंभीरता से की गई है। औसत अंक के साथ असफल छात्रों की सूची जिला को भेज दी गई। वहां से सूची संबंधित छात्रों को उत्तीर्ण करने की अनुशंसा के साथ जैक को भेजी जाएगी ताकि अगली कक्षा में उनका नामांकन हो सके। Jharkhand कांग्रेस प्रभारी अविनाश पांडे 20 सितंबर को आएंगे रांची। Jharkhand के कांग्रेस प्रभारी अविनाश पांडे रांची के मोराबादी स्थित संगम गार्डन में 20 सितंबर को नवनियुक्त प्रदेश प्रतिनिधियों के सम्मेलन को संबोधित करेंगे। राज्य के सभी प्रखंडों से नवनियुक्त प्रदेश प्रतिनिधियों का रजिस्ट्रेशन के बाद प्रदेश प्रतिनिधि सम्मेलन का शुभारंभ किया जाएगा। इस सम्मेलन में प्रदेश कांग्रेस प्रभारी के साथ प्रदेश निर्वाचन पदाधिकारी प्रकाश जोशी एवं अखिल भारतीय असंगठित कामगार कांग्रेस के चेयरमैन और भारत जोड़ो यात्रा कार्यक्रम के राज्य प्रभारी उदित राज भी उपस्थित रहेंगे। सीएम हेमंत 20 सितंबर से दो दिवसीय दौरे पर साहेबगंज व गोड्डा को देंगे सौगात। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन दो दिवसीय दौरे पर 20 सितंबर मंगलवार को बरहेट विधानसभा क्षेत्र पहुंचेंगे। यहां पर आयोजित कार्यक्रम में विकास मेला एवं विभिन्न योजनाओं का शिलान्यास व उद्घाटन करेंगे। इस दौरान क्षेत्र की जनता को संबोधित करेंगे। गोड्डा में आयोजित कार्यक्रम में शामिल होने के बाद वे मंगलवार को रात्रि विश्राम साहेबगंज के पतना स्थित आवास पर करेंगे। इक्कीस सितंबर को सुबह साढ़े ग्यारह बजे ग्राम प्रधानों की बैठक में शामिल भी होंगे। इसके बाद कार्यकर्ताओं के साथ बैठक करने के बाद रांची के लिए रवाना होंगे।
नक्सली संगठन जेजेएमपी के चार समर्थक लातेहार में गिरफ्तार। लातेहार के सदर थाना क्षेत्र स्थित पेसरार पंचायत के केदली जंगल में रविवार को पुलिस और उग्रवादियों संगठन जेजेएमपी के साथ हुई मुठभेड़ के बाद चलाए गए सर्च ऑपरेशन में पुलिस ने जेजेएमपी के चार समर्थक को गिरफ्तार किया है। वहीं मुठभेड़ में शामिल जेजेएमपी के सुप्रीमो समेत सत्रह लोगों पर नामजद प्राथमिकी दर्ज की गई। सदर थाना प्रभारी अमित कुमार गुप्ता ने बताया है कि चारों समर्थक मुठभेड़ स्थल के पास उग्रवादी संगठन को मदद कर रहे थे। गिरफ्तार समर्थकों में गुमानी लोहरा और संजय गुप्ता, आमुन उरांव और सुनील उरांव शामिल हैं। बोकारो के जंगल में मोबाइल से अश्लील फिल्म शूट कर रही महिला धराई। बोकारो थर्मल के खास महल जंगल में सोमवार को पोर्न फिल्म बनाने का मामला प्रकाश में आया है। इसका खुलासा तब हुआ जब कुछ स्थानीय लोग जंगल में मवेशी चराने पहुंचे थे। ग्रामीणों को सामने आते देख मोबाइल से अश्लील फिल्म बना रहे लोग डर से घबराए गए और अपने बाइक से तीन लोग फरार हो गए, जबकि जिस महिला के साथ ये लोग फिल्म बना रहे थे उसे ग्रामीणों ने धर दबोचा। ग्रामीणों ने जब इस महिला से कड़ाई से पूछताछ की तो उसने बताया कि मौके से भागने वाले तीनों बोकारो थर्मल के रहने वाले हैं, जो डीवीसी प्लांट में काम करते हैं। देवघर एयरपोर्ट से छह साइबर ठग धराए। साइबर थाने की पुलिस ने सात साइबर आरोपितों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। इनमें से छह को पुलिस ने देवघर एयरपोर्ट से पकड़ा है। ये सभी फ्लाइट से कोलकाता भागने की फिराक में थे। इस दौरान एयरपोर्ट की सुरक्षा में तैनात पुलिसकर्मियों को इसकी गतिविधि देखकर शक हुआ। उन्होंने इसकी सूचना साइबर थाना की पुलिस को दी। पुलिस ने आकर उनको पकड़ा। छानबीन में पता चला है कि ये सभी साइबर ठगी गिरोह के सदस्य हैं। एयरपोर्ट से पकड़ाए साइबर ठगी के आरोपियों में जामताड़ा जिला के कर्माटांड थाना क्षेत्र के देवलबाडी गांव निवासी संजीव कुमार मंडल उर्फ बबलू मंडल शामिल हैं। रांची प्रशासन ने दुर्गा पूजा समितियों के लिए जारी किए निर्देश। रांची में इस बार दुर्गा पूजा को लेकर उत्साह है। भक्त माता रानी के आगमन को लेकर विशेष रूप से तैयारी में जुटे हुए हैं। भव्य पूजा पंडाल के साथ भव्य प्रतिमाएं तैयार की जा रही है। उधर रांची प्रशासन की जिम्मेदारियां भी इस वर्ष पूजा को लेकर ज़्यादा बढ़ गई है, क्योंकि इस वर्ष पूजा में श्रद्धालुओं की भीड़ काफ़ी उमड़ने वाली है। इसे देखते हुए विशेष गाइडलाइन जारी किए गए हैं, जिसमें खास तौर पर पंडालों के अंदर फायर सेफ्टी इक्विपमेंट लगाने के निर्देश दिए गए। साथ ही सुरक्षा के मद्देनजर और भी एसओपी जारी किए गए हैं। Jharkhand के टेट सफल सहायक 23 सितंबर को न्याय मार्च निकालेंगे। प्रखंड उत्क्रमिक मध्य विद्यालय बाजरा ताड़ में टेट सफल सहायक अध्यापक संघ सोनाहातू की बैठक हुई। इसमें सोनाहातू संघ के संरक्षक अनिल कुमार महतो ने बताया है कि Jharkhand के टेट सफल सहायक 23 सितंबर को न्याय मार्च निकालेंगे। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने 17 जुलाई को हुई वार्ता में वेतनमान और सहायक आचार्य के नियमावली में संशोधन करने की बात कही थी।
लेकिन दो माह बाद भी अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। अब Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग की नियुक्ति की अधिसूचना करने की तैयारी की जा रही है। टेट पास पारा शिक्षक तेईस सितंबर को रांची स्थित पुराने विधानसभा मैदान में जुड़ेंगे और वहां से जुलूस की शक्ल में न्याय मार्च करते हुए शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के आवास पर जाकर न्याय की गुहार लगाएंगे। मुख्य सूचना आयुक्त को अतिरिक्त पेंशन पर महंगाई भत्ता पर सुनवाई 12 अक्टूबर को। Jharkhand हाईकोर्ट में सोमवार को चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस एस एन प्रसाद की खंडपीठ में राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त को अतिरिक्त पेंशन पर महंगाई भत्ता नहीं दिए जाने को लेकर दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान निर्वाचन आयोग की ओर से जवाब दाखिल किए जाने के लिए समय की मांग की गई, जिसे अदालत ने स्वीकार कर लिया। मामले में अगली सुनवाई 12 अक्टूबर को होगी। बता दें, पिछली सुनवाई के दौरान अदालत ने इस मामले में निर्वाचन आयोग को प्रतिवादी बनाया था। इस संबंध में हाई कोर्ट के सेवानिवृत्त जस्टिस हरिशंकर प्रसाद की ओर से हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की गई है। पासवा देश भर में पाँच करोड़ अशिक्षित वयस्कों को शिक्षित करेगा। Private school and children welfare association ने राष्ट्रीय साक्षरता मिशन के तहत देश के पाँच करोड़ से ज़्यादा अशिक्षित वयस्कों को शिक्षित करने का फैसला लिया है। इस बाबत पासवा व रोटरी इंडिया लिटरेसी मिशनर की ओर से 24-25 सितंबर को कोलकाता में दो दिवसीय कार्यशाला का आयोजन किया जाएगा। वह साक्षरता मिशन की शुरुआत होगी। मुख्यमंत्री ने 60 से 100 एकड़ जमीन उपलब्ध कराने का दिया निर्देश। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सोमवार को प्रोजेक्ट भवन में ऊर्जा विभाग की समीक्षा बैठक की। बैठक में मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को दिशा निर्देश दिए। मुख्यमंत्री ने सभी जिलों को डीसी को एक ही जगह पर 60 से 100 एकड़ जमीन उपलब्ध कराने का निर्देश दिया, जिससे 20 मेगावाट का सोलर पावर प्लांट लगाया जा सके। मुख्यमंत्री ने सरकार की ओर से एक पेड़ लगाने पर पाँच यूनिट बिजली निःशुल्क देने की योजना का व्यापक स्तर पर प्रचार प्रसार सुनिश्चित कराने का निर्देश भी दिया है। भाजपा सांसदों के कामकाज का ऑडिट कर रही है। Jharkhand की सभी चौदह लोकसभा सीटों पर जीत हासिल करने के लिए भाजपा एक साथ कई मोर्चा पर तेजी से काम करने में जुट गई है। पार्टी का फोकस 2019 में हारी हुई दो लोकसभा सीटों के साथ साथ उन सीटों पर भी है जहां से भाजपा सांसद लगातार जीत रहे हैं। खासतौर से उन सीटों पर जहां से एक ही नेता ने लोकसभा का पिछला दोनों चुनाव जीता हो। Jharkhand की चौदह लोकसभा सीटों में राजमहल, dumka, गोड्डा, चतरा, कोडरमा, गिरिडीह, धनबाद, रांची, जमशेदपुर, सिंहभूम, खूंटी, लोहरदगा, पलामू और हजारीबाग की सीटें शामिल हैं। सिंहभूम लोकसभा सीट कांग्रेस और राजमहल सीट झामुमो के कब्जे में है। वहीं गिरिडीह सीट भाजपा के सहयोगी पार्टी आजसू के पास है।
Jharkhand में पहले एनसीडी स्क्रीनिंग क्लिनिक की शुरुआत। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने जमशेदपुर सदर अस्पताल में एनसीडी स्क्रीनिंग क्लिनिक का उद्घाटन किया। यह राज्य का पहला एनसीडी स्क्रीनिंग क्लिनिक है। मौके पर स्वास्थ्य मंत्री ने कहा है कि सर्वाइकल कैंसर के अलावा कुछ बीमारियों की रोकथाम के लिए लोगों को जागरूक करने की जरूरत है। सरकार जनता को हर मेडिकल सेवा देने के लिए तत्पर है। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने जमशेदपुर के परसुडीह स्थित खास महल सदर अस्पताल में एनसीडी स्क्रीनिंग क्लिनिक का उद्घाटन किया। इस दौरान जिला के सिविल सर्जन साहिर पाल और अस्पताल के उपाधीक्षक के अलावा कई डॉक्टर मौजूद रहे। Jharkhand में डेंगू के अंठानवे मरीज। रिम्स के आइसोलेशन वार्ड में डेंगू के सात मरीज भर्ती हैं। कई मरीजों का प्लेटलेट पैंतालीस हजार से कम हो गया है, उन्हें आवश्यकता अनुसार प्लेटलेट चढ़ाया जा रहा है। वहीं मेदांता अस्पताल में डेंगू के एक संदिग्ध मरीज की मौत हो गई है। हालाँकि स्वास्थ्य विभाग डेंगू से मौत नहीं मान रहा। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार राज्य में इस साल अब तक डेंगू के अंठानवे मरीज मिले हैं, लेकिन डेंगू से एक भी मौत नहीं हुई है। जैक बोर्ड मैट्रिक इंटर के प्रश्नों का बदलेगा पैटर्न। मैट्रिक और इंटर परीक्षा 2023 में प्रश्न पत्र के पैटर्न में बदलाव होगा। तैयारी पूरी है। परीक्षा वर्ष 2022 की तरह ही होगी, जो कि दो टर्मों में ली जाएगी, पर प्रश्न का पैटर्न अलग रहेगा। 40 अंक की परीक्षा में 30 अंक के प्रश्न एक एक अंक के होंगे। इनमें 20 अंक के प्रश्न बहुविकल्पी होंगे। इसके अलावा परीक्षार्थी को पाँच प्रश्नों का उत्तर एक एक शब्द में, वहीं पाँच प्रश्न का उत्तर एक एक पंक्ति में देना होगा। ये प्रश्न भी एक एक अंक के होंगे। एक अंक के कुल प्रश्नों की संख्या भी तीस होगी। देवघर में एक सप्ताह में तय की जाएगी शीघ्र दर्शनम की नई दर। बाबा मंदिर में शीघ्र दर्शनम कूपन की दर में तत्काल बदलाव नहीं किया गया है। अभी एक सप्ताह तक दो सौ पचास रुपये की दर से कूपन बिकेगा। लेकिन मंदिर प्रभारी सह एसडीएम अभिजीत सिन्हा ने पंडा धर्म रक्षणी सभा के वरीय उपाध्यक्ष मनोज मिश्रा व संजय मिश्रा के साथ बैठक कर यात्रियों की सुविधा व शीघ्र दर्शनम कूपन की दर बढ़ाने को लेकर सहमति बनाने पर चर्चा की। सभा के दोनों उपाध्यक्षों ने मंदिर प्रभारी को एक सप्ताह तक पूर्व की रेट को ही रखने का सुझाव दिया। गुमला में पुलिस और सेना में बहाली के लिए युवाओं को दी जा रही फ्री ट्रेनिंग। गुमला पुलिस ने बेहतरीन पहल की है। नक्सल इलाकों में युवा मुख्य धारा से न भटके, इसके लिए ग्रामीण क्षेत्र के युवक युवतियों को गुमला पुलिस द्वारा पुलिस, सेना एवं अग्निवीर में बहाली के लिए निःशुल्क प्रशिक्षण दिया जा रहा है। बहाली के दौरान युवाओं को कौन कौन प्रतियोगिता से गुजरना पड़ती है, इसकी भी जानकारी दी जा रही है, ताकि युवा पूरी तरह से तैयार हो सके और वे अपने बेहतर मार्ग पर चलते हुए अपनी अलग पहचान बना सके।
बता दें, गुमला के पुलिस लाइन चंदाली में प्रशिक्षण की व्यवस्था की गई है। 12 सितंबर से प्रशिक्षण चल रही है। इसमें 50-50 की संख्या में बांटकर युवक युवतियों को प्रशिक्षण दिया जा रहा है। प्रशिक्षण के रूप में पुलिस विभाग के कई अधिकारी लगे हुए हैं। यह प्रशिक्षण सार्जेंट मेजर प्रवन कुमार के नेतृत्व में प्रशिक्षित प्रशिक्षकों द्वारा कराया जा रहा है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.